पूर फोकस होगा पैगी कार्टर पर जो कि इस्टीव रोजर की कल फ्रेंट थी Captain America बनने के बाद पर ये अलग multiple timeline है और then Marvel ने confirm कर रहा है कि ये MCU Phase 4 का part होगा जो कि एक अलग universe होगा तो उसमें Steve Roger की जगे Peggy Carter को select करा जाएगा वो Captain America बनेगी जो कि पूरी टीम को lead भी करेंगी और then इससे timeline break होकी तूट जाएगी और then इसमें जो होने वाला सीजन वन में है वो है Watcher तो पूरा सीजन देखने के बाद पता चलेगा कि सीजन वन में actual में हुआ क्या है और multiverse क्यों break हुआ है चलिए बात करते हैं कुछ एस्ट अपडेट के बारे में किस इंग बूद भी कल के दिन रिलीज होने वाली है इंग्लेश लेंग्वेज में और आपको ये बाइस तारिक को थेटर में देखने को मिलेगी हिंदी लेंग्वेज में उसी के साथ नेटफ्लेक्स ने कंफर्म करते है The Witcher Night of Mayer बुल्फ तो ये हिंदी में कंफर्म हो चुकी जो कि इसका ओफिशली टीजर भी रिलीज करते है हिंदी में तीस अगस्त को ये आपको नेटफ्लेक्स पे देखने को मिलेगी और देन खतननाक मूवी Midnight, Mass जो कि हिंदी में रिलीज होने वाली है और ये एक TV सीरीज है मूवी नहीं है ये TV सीरीज जो कि हिंदी में रिलीज होने वाली है मिलनल मूरली जो कि साउथ इंडियन पहली सुपर हीरो मूवी है हिंदी इतमिल तेल्गों में रिलीज हो कि कंफर्म हो चुका है नेटबलेक्स पे जब भी कोई डेट इसकी कंफर्म हो जागी मैं आपको तुरंत अपडेट कर दूगा और फैनली अब धमागेदर अपडेट 13 अगस्त को रिलीज होने वाली है एनिमी मूवी जिसके बैक टू बैक चार पार्ट आप एक ही दिन को देख सकने है 13 तारिक को इसका नाम है इंजेलियन जो कि भूती कमाल की एनिमी मूवी है काफी टाइम पीरिड है इनकी बीच में रिलीजिंग को पर आप 13 तारिक को इसे हिंदी लेंगेज में देख सकते है Amazon Prime वीडियो पर तो गाइस ये थी वो काफी सारे कमाल के अपडेट आपको वीडियो पसंदा है तो लाइक कमेंट शेर करना और मेंचा को सब्सक्राइब करना तो गाइस आज के बैसे नहीं थैंको वर वाचिंग दिस वीडियो बाई